नेक्स्ट टॉपिक है explanation of refraction by wave theory. अपवर्तन की व्याख्या वेव थ्योरी से, जो कल आपको हाइगेंस का सिद्धांत पढ़ाया था, उस सिद्धांत से अपवर्तन की व्याख्या। कल आपको मैंने परावर्तन की व्याख्या बताई थी, अब अपवर्तन की व्याख्या। आप जानते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसकी चाल बदल जाती है, उसकी तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, पर आवृत्ति नहीं बदलती। इसी तरीके से जब कोई प्रकाश की तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसकी आवृत्ति नहीं बदलती। यहाँ पर जेड जेड डैश जो है वो एक अपवर्तक पृष्ठ है जो दो माध्यमों को अलग कर रहा है। ये माध्यम एक और ये माध्यम दो, ये विरल माध्यम, ये सघन माध्यम। यहाँ पर चाल we one और यहाँ पर चाल we to. तो यहाँ से एक ए बी तरंगाग्र जो है तिरछा इस पृष्ठ पर आपतित होता है। कल जैसे मैंने आपको बताया था ये ए बी तरंगाग्र है और ये जो है ये किरण है। तरंगाग्र और किरण जो हैं एक दूसरे के लंबवत होती हैं। तो ये तरंगाग्र जो है टी बराबर ज़ीरो समय पर ए बिंदु इस पृष्ठ पर टकराता है। अब अगर हम इस पर एक अभिलंब खींचें तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच में बना हुआ कोण आई यानी कि आपतन कोण होता है। तरंगाग्र के बिंदु बी को सीमा पृष्ठ के बिंदु ए डैश तक पहुँचने में टी समय लगता है। तो बी ए डैश बराबर क्या हो जाएगा, we one T. जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि चाल बराबर दूरी बटे समय होती है, तो यहाँ से दूरी बराबर चाल गुणा समय। पहले माध्यम में क्योंकि चाल we one है, समय टी, तो we one T. अब जैसे जैसे ये तरंगाग्र आगे बढ़ता है तो ये ए और ए डैश के सभी बिंदुओं से टकराता है। और हाइगेंस के सिद्धांत से हमने क्या पढ़ा कि इन बिंदुओं से फिर द्वितीयक तरंगिकाएँ निकलने लगती हैं, जो पहले माध्यम में we one चाल से और दूसरे माध्यम में we to चाल से चलने लग जाती हैं। सबसे पहले इस बिंदु ए से द्वितीयक तरंगिकाएँ चलती हैं, जो टी समय में दूसरे माध्यम में ए बी डैश तक we to दूरी तय कर लेती हैं। जैसे यहाँ हमने we one T दूरी निकाली, वैसे क्योंकि इस माध्यम में चाल we to है तो यहाँ पर we to दूरी तय कर लेती हैं। और इसी समय टी में तरंगाग्र का जो बिंदु बी है, ये वाला बिंदु, ये पहले माध्यम में we one T दूरी तय करके ए डैश तक पहुँच जाता है। ये वाला बिंदु we to दूरी तय करके बी डैश तक पहुँच जाता है और ये वाला बिंदु we one T दूरी तय करके ए डैश तक पहुँच जाता है। अब A B one is equal to V two T और B A one is equal to V one T. क्योंकि V two less than V one, क्योंकि सघन माध्यम में जो चाल होती है वो विरल माध्यम में चाल के, चाल से कम होती है। अब हम क्या करेंगे कि बिंदु ए को केंद्र मानकर ए बी डैश, ये जो है ए बी डैश त्रिज्या का एक चाप खींच लेते हैं और ए डैश बिंदु से एक स्पर्श रेखा खींचते हैं, ये जहाँ पर टकराएंगी वो हो गया बिंदु बी डैश। तो अब ये जो ए डैश बी डैश है ये अपवर्तित तरंगाग्र होगा, ए बी आपतित तरंगाग्र और ए डैश बी डैश अपवर्तित तरंगाग्र होगा। अब त्रिभुज ए बी ए डैश में, ऊपर वाले त्रिभुज में sine I is equal to B A dash upon A A dash. B A dash का मान we one T है तो V one T upon A A dash. और नीचे वाले त्रिभुज में त्रिभुज ए ए डैश बी में sine R is equal to A B dash upon A A dash. A B dash का मान we to T है, V two T upon A A dash. ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करने पर टी से टी कैंसिल आउट हो जाएगा, ए ए डैश से ए ए डैश, तो sine I upon sine R is equal to V one upon V two is equal to नियतांक कांस्टेंट। और ये नियतांक स्नेल के नियम से हमें पता है कि ये होता है अपवर्तनांक। तो one N two is equal to V one upon V two. V one पहले माध्यम में प्रकाश की चाल और we to दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। जब हमने रे ऑप्टिक्स पढ़ी थी, प्रकाश को सिर्फ किरण माना था, तो वहाँ पर अपवर्तन का नियम था sine I upon sine R is equal to N. दोनों का जो अनुपात होता है वो एन अपवर्तनांक के बराबर होता है। पर जब हम वेव थ्योरी से ये पढ़ते हैं तो हमें ये भी पता चलता है कि अपवर्तनांक जो है दोनों माध्यमों में चाल के अनुपात के बराबर होता है। अब यदि अब यदि पहला माध्यम निर्वात हो तो निर्वात में क्योंकि चाल सी होती है तो n is equal to C upon V या फिर v is equal to C upon N. यदि एन का मान एक से अधिक होगा तो v less than C। V अगर हम जल में चाल ले लें प्रकाश की, तो जल में प्रकाश की चाल c यानी कि निर्वात में प्रकाश की चाल से कम होती है।